हेलो दोस्तू इस समय जबके पूरी दुनिया लॉकडॉन के परिशानी को झेल रहा है हम अके लिए बैठे हैं ये चाय हमारे मूड को इनहांस करेगा और हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा तो चलिए बनाते हैं एक हरबल टी सबसे पहले हमने एक सॉस फैन में चार काली मिर्च और चार लॉंग लिया है और धाई सॉ एमिल पानी लिया है ये चाय दो लोगों के लिए काफी होगा और हम इसे स्लो फ्लेम पर बनाएंगे इसे धीमे आज पर हलके हलके गुन गुनाते हुए पकने देना है तो यहां पर हमने आदे इंच के अदरक के टुकरे को ग्रेटर में चॉप कर लिया है साथ ही इसमें हम कुछ और दूसरी चीज़े डालेंगे तो यहां पर मैंने डाला है तुलसी के पौदे से कुछ पत्या ली हैं जो के लगबग एक टीए स्पून है अगर बड़े पत्ते हैं तो पांच शे पत्ते काफी होंगे साथ ही हमन यहां पर हमने एपल का बाहरी चिलका लिया है आप चाहें तो मैंने यहां पर एक एपल का पील लिया है आप चाहें तो दो तीन एपल पील भी ले सकते हैं साथ ही दारचीनी या इलाइची का भी आप इस्तामाल कर सकते हैं मैंने यहां पर नहीं किया है अब इस पतीले को ह फ्लेम पर रख दिया है थोड़ा सा इसमें गुन-गुना हट आएगी तो मैं इसे कम से कम पांच छे मिनट तक पकने दूंगी इस तरह से ये सारी खुश्बू जो है वो पानी में इन्फ्यूस कर जाएगा अब एक प्याली ले लेना है और उसमें मैंने डाला है ब्राउन ने सिमर करके पानी तयार किया है टी वाटर जो तयार किया है वो इसमें डाल दे बहुत ही आसान तरीका है बहुत ही टेस्टी चाय होती है और मैंने यहां पर चाय की पती भी इस्तामाल नहीं किया है मगर फिर भी इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है आप चाहें तो यहां पर एक चुटकी हल्दी भी इस्तामाल कर सकते हैं जो के सोर थ्रोट के लिए बहुत फाइदमन्द होता है तो आप अपनी पसंद से भी इसमें कुछ हरबल इस्तामाल कर सकते हैं अब इसे आप चला लें देखें इसका कलर कितना शांदार लग रहा है तो इसे बनाएं और इस लॉक्डान में आप इसको पीएं अपने घर वाले फैमिली मेंबर्स जो हैं उनको पिलाएं वो खुश हो जाएंगे और थोड़ा सा अकेलापन भी दूर हो जाएगा मोड इनहांस हो जाएगा तो पिएं पिलाएं और हमें कमेंट करें कि आपको ये चाय कैसी लेगी उमीद है आपने इस चाय को इंजॉई किया होगा थैंक यू